दोस्तों Sai here back with another video और आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं लेटेस्ट reloaded OS version 13.1 Android 13 ROM का हमारे Poco F1 डिवाइस पे। वीडियो जो है पूरा एंड तक के देखना, चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलती रहेगी और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको फाइल्स और अपडेट्स मिलती रहेंगी। वहाँ पर मैं जो है जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जो भी इंपॉर्टेंट फाइल्स और अपडेट्स है प्रोवाइड करते रहता हूँ। So without any wasting of time let's begin. तो सबसे पहले हम बात करेंगे अबाउट सेक्शन की। तो रोम जो है एंड्रॉइड 13 पर रन कर रहा है, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हो जून का सिक्योरिटी पैच आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो कर्नल है वो रीलोड का आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद अगर बात करूँ कुछ और ऑप्शंस के बारे में तो यहाँ पर हम आ जाते हैं जी कैम में। तो जी कैम में मोस्ट ऑफ द मोड्स काफ़ी अच्छे से यहाँ पे वर्क करी है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह सारी वर्किंग है। बात करूँ सेफ्टी नेट की, तो जो सेफ्टी नेट है वो बाय डिफॉल्ट पास यहाँ पे देखने को मिल जाता है। देन उसके बाद बात करें यहाँ पर सी लिनक्स की, तो सी लिनक्स इन्फोर्सिंग यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा। देन उसके बाद बात करूँ गूगल फोटोज़ की, तो गूगल फोटोज़ में जो है हमें स्पूफिंग जो है वो देखने को मिल जाएगी। जस्ट अ सेकेंड मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं ये देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो गूगल फोटोज़ में आपको यहाँ पे स्पूफिंग जो है वो देखने को मिल जाती है। बात करूँ हे गूगल ओके गूगल की, तो वो भी परफेक्टली वर्किंग है, लेकिन उससे पहले गूगल फीड बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, जैसे कि देख पा रहे हो। हे गूगल, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो hey Google okay Google perfectly working है। बात करते हैं कॉलिंग के बारे में, तो यहाँ पे जो है कॉलिंग का देख लेते हैं कि क्या चीज़ें देखने को मिलती है। ये देखो कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ऐप ओपनिंग के बारे में, तो ऐप ओपनिंग भी जो है यहाँ पर आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा, अच्छा है बिल्कुल, जैसे कि आप देख पा रहे हो कोई इशू नहीं है यहाँ पे बिल्कुल। यहाँ पर ऐप ओपनिंग जो है वो स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसे कि आप देख पा रहे हो। ओके, उसके बाद यहाँ पर जो है आप स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो, लेंस पे वगैरह जो है वो शेयर जो है आप कर सकते हो। बाकी डिलीट का वगैरह ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ओके, देन उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस के बारे में, तो सबसे पहले तो हम कस्टमाइजेशन चेक कर लेते हैं इसका पूरा। तो चलते हैं सेटिंग्स में और स्टार्ट करते हैं नेटवर्क सेक्शन से। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं यहाँ पे नेटवर्क सेक्शन पे। तो यहाँ पे जो प्रीफर नेटवर्क है वहाँ पर आपको थ्री जी देखने को मिल जाता है और फोर जी, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं आ जाता हूँ बैक और यहाँ पर हम चलते हैं ऐप्स वाले सेक्शन पे। तो ऐप्स वाले सेक्शन पे आएंगे तो डिफ़ॉल्ट ऐप्स पे आएंगे, तो यहाँ पे रीलोडेड का लॉन्चर जो हमें देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको थोड़ा डिफरेंट कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो icon size, font size, okay, then show Google app, उसके बाद एड ग्लांस, उसके बाद नीचे चलोगे तो डबल टैप टू स्लीप, ये ऑप्शन देखने को मिलेगी। Then show clear all button at bottom, ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। देन यहाँ पे और भी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। ओके, देन उसके बाद अगर मैं बात करूँ कुछ और ऑप्शंस के बारे में, तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ नीचे।
आई मीन बैक आ जाते हैं और चलते हैं यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में। देन यहाँ पे अगर मैं आ जाऊँगा तो यहाँ पे एडेप्टिव साउंड का ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर हम और भी चीज़ें देखते हैं तो लाइव कैप्शन का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे चलेंगे तो और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जैसे कि मी साउंड इन्हांसर, क्लियर स्पीकर, ये सारे ऑप्शंस हमें देखने को मिलती है। देन यहाँ पे देखोगे तो वॉल्यूम पैनल आप लेफ्ट कर सकते हो, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। उसके बाद मैं आ जाता हूँ बैक और बात करते हैं कुछ और ऑप्शंस की। तो डिस्प्ले वाले में ऑप्शन में आ जाएंगे तो ऑटो ब्राइटनेस बिल्कुल वर्किंग है। लॉक स्क्रीन पे आ जाओगे तो यहाँ पे जो है एडव-, मतलब एडवांस जो एम्बिएंट डिस्प्ले है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपको। उसके बाद और भी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है जैसे कि शॉर्टकट वगैरह देखने को मिलता है। इस पर मैं अगर क्लिक करूँ तो यहाँ पे जो है वो क्रैश करता है शॉर्टकट। ये एक जो है चीज़ आपको देखने को मिलेगी। वैसे ये फेस करने को मिल रहा है, एक चीज़ ध्यान में रखना, ये क्रैश कर रहा है शॉर्टकट्स में, तो ये बात ध्यान में रखना। आई थिंक लगता है ये अटक भी गया है तो यूआई इसका रीस्टार्ट हो गया है। तो वो चीज़ आप जब उसमें जाते हो तो ये दिक्कत आपको जो है फेस करने को मिल सकता है, ठीक है, तो इग्नोर करना पड़ेगा उसको। देन अब बात करते हैं कुछ और ऑप्शंस के बारे में। तो यहाँ पे हम चले जाते हैं अगेन डिस्प्ले वाले सेक्शन पे। तो यहाँ पर क्या और चीज़ें देखने को मिलती है जैसे कि डार्क थीम, ये बिल्कुल परफेक्टली वर्किंग है जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद यहाँ पे, अ, डिस्प्ले साइज एंड टेक्स्ट में आओगे तो font size, display size, bold text, ये सारे ऑप्शंस बिल्कुल वर्किंग है। नाइट लाइट में आओगे तो नाइट लाइट यहाँ पे बिल्कुल वर्किंग है, कलर्स वगैरह मिल जाती हैं, सेवर है, डबल टैप टू वेक और double tap to sleep, just a second, तो आई थिंक उसको मुझे इनेबल नहीं हो गया, इनेबल ही है वैसे, ठीक है। तो डबल टैप टू वेक और डबल टैप टू स्लीप बिल्कुल वर्किंग है जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद बात करते हैं कुछ और ऑप्शंस के बारे में। तो यहाँ पे अगेन हम चले जाते हैं यहाँ पे, अ, सिक्योरिटी वाले सेक्शन पे। तो फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिलेगी। सिस्टम में आऊँगा तो सिस्टम में जेस्चर्स में आऊँगा तो यहाँ पे थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन यहाँ पे जो है हमें देखने को मिलता है, बिल्कुल वर्किंग है। उसके बाद बात करते हैं कुछ और ऑप्शंस के बारे में। तो क्विक ओपन कैमरा बिल्कुल वर्किंग है, नेविगेशन कीज, जेस्चर्स वगैरह यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती हैं। और हाँ, और नेविगेशन कीज यूज़ करोगे तो उसका लेआउट जो होता है वो भी आप इन्वर्ट कर पाओगे, इन्वर्ट नेविगेशन बार लेआउट, तो ये चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। देन उसके बाद बात करूँ कुछ और ऑप्शंस की, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं रीलोडेड एक्स्ट्रास। <laughs> हाँ, स्पेलिंग तो देखो उसकी। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं रीलोडेड एक्स्ट्रास में। तो यहाँ पे स्टेटस बार में आऊँगा तो बैटरी स्टाइल यहाँ पे कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है, डॉटेड रखा है मैंने। देन बैटरी परसेंट आप शो करा सकते हो। देन यहाँ पे A M P M clock वगैरह देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आइकन मैनेजर के ऑप्शन है, ओके। उसके बाद बात करूँ यहाँ पे क्विक सेटिंग्स की, तो शो डेटा यूजेस ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। मतलब ये देखो यहाँ पे 3.66 जी बी, मतलब ये डेटा यूजेस आप देख सकते हो। ब्राइटनेस स्लाइडर का पोजीशन बॉटम वगैरह रख सकते हो। Show brightness slider in Q Q S का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऑटो ब्राइटनेस का भी ऑप्शन मिलेगा। देन बटन्स में आ जाऊंगा तो यहाँ पे क्विक टॉर्च का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है। लिमिटेड कस्टमाइजेशन है लेकिन काफ़ी अच्छा अच्छा कस्टमाइजेशन लग रहा है मुझे यहाँ पे, ओके। देन उसके बाद अगर बात करूँ कुछ और ऑप्शंस की, तो यहाँ पे हम आते हैं पावर मेनू में। तो advance restart by default enable है, तो ये ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन यहाँ पे आ जाते हैं मिसलेनियस में, तो यहाँ पे विंडो सिक्योर फ्लैग और enable higher FPS in games का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये था टोटल पूरा कस्टमाइजेशन जो कि काफ़ी सही था और जो भी कस्टमाइजेशन था वो बिल्कुल इम्पॉर्टेंट था, अच्छा अच्छा था। देन बात करते हैं यहाँ पर बैटरी बैकअप के बारे में। तो यहाँ पे आ जाते हैं, उससे पहले मैं बैटरी वाले ऑप्शन में आपको ले जाता हूँ और बैटरी यहाँ पर क्या है देखने को देखने को मिल रहा है। तो थर्मल प्रोफाइल्स है यहाँ पे, जो भी आप गेम खेलोगे उसका थर्मल प्रोफाइल परफॉर्मेंस पे सेट करना तो काफ़ी अच्छा आउटपुट देखने को मिल जाता है बैटरी वाले ऑप्शन में। देन उसके बाद बात करूँ यहाँ पर बैटरी बैकअप कितना दे रहा है, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो बैटरी है वो आठ परसेंट पकड़ के चलोगे, मतलब आठ percent per hour active drain पकड़ के चलोगे तो बारह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम ये हमें निकाल के देता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। समझ रहे हो, बारह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम बहुत ही तगड़ा आउटपुट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देन उसके बाद बात करूँ यहाँ पर चार्जिंग स्पीड के बारे में, तो चार्जिंग स्पीड दो एम्पियर जैसे देख पा रहे हो उसके ऊपर ही जा रहा है, तो काफ़ी अच्छी बात है ये। ओके, उसके बाद अब हम बात करते हैं यहाँ पर परफॉर्मेंस के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले एंतुतु स्कोर चेक करते हैं। तो यहाँ पे जो स्कोर निकल गया है एंतुतु स्कोर, तो जैसे देख पा रहे हो कुछ four lakh ninety one thousand three forty three यहाँ पे हमें कुछ स्कोर देखने को मिला है। अब बात करते हैं गीक बेंच फाइव स्कोर की, तो यहाँ पर जो गीक बेंच फाइव स्कोर निकल गया है वो कुछ 510 जो है वो सिंगल कोर है और मल्टी कोर है 2188, जो कि काफ़ी अच्छा स्कोर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। देन बात करूँ सीपीयू थ्रॉटलिंग की, तो वो 80 परसेंट जो है यहाँ पे हमें सीपीयू थ्रॉटलिंग जो है वो देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं ओवरऑल रोम के बारे में, तो रोम जो है काफ़ी अच्छी रहेगी, स्मूथ भी है, अच्छी रोम है और मैंने इसको फर्स्ट टाइम ट्राई किया है मेरे Poco F1 में। आई मीन फर्स्ट टाइम मैं ट्राई कर रहा हूँ इस रीलोडेड ओएस को। एक्चुअली ये मेरा फर्स्ट टाइम है इस रोम को मैं यूज़ कर रहा हूँ तो, और सब कुछ सही लग रहा है रोम में, बैटरी बैकअप भी अच्छी है, परफॉर्मेंस भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी, रोम भी स्मूथ है, आप इसको ट्राई कर सकते हो, बहुत बढ़िया रोम लगी है। और इसका जो गेम प्ले है वो मैं आगे दिखा दूंगा, ठीक है। और जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है उसका वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देख के आपको फॉलो कर लेना है, ठीक है। और जो गेम प्ले है वो आप आगे थोड़ा देख लेना, ठीक है। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।
Killing spree for the blue team!
Enemy down! Nice shot! Clear!
Killing spree!
For the blue team!
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
Kill!
I need a weapon.
Blue team victory!